नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल इंटरव्यू लेके आ रहे हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण घटना हुई है। पहले घटना के बारे में बता दूं, अभी हाल में कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन हुआ। उद्घाटन समारोह में तमाम बड़े-बड़े किरदार, स्टार्स मौजूद थे। पॉलिटिकल नेता भी थी, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी थी। जो टॉप स्टार्स वहाँ पे थे जिन्होंने भाषण दिए, उनमें अमिताभ बच्चन, shahrukh khan, रानी मुखर्जी, फिल्म मेकर महेश भट्ट जैसे तमाम और लोग थे, शत्रुघ्न सिन्हा भी थे, तमाम बड़े-बड़े स्टार्स वहाँ पे थे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो भाषण था वो बिग बी यानी अमिताभ बच्चन का था। सबसे लंबा भाषण तो था ही, लेकिन उसके साथ-साथ वो एक तरह से हिंदी सिनेमा, भारतीय सिनेमा के कई सारे पहलुओं पे उन्होंने बात की। और ये जो बात थी वो सिर्फ सिनेमा पे नहीं थी, बल्कि हिंदुस्तान की मौजूदा राजनीति पे भी कई उसके इम्प्लीकेशंस के बारे में बात की जा सकती है। इन सब तमाम चीज़ों के बारे में हम आज बात करेंगे। हमारे साथ हैं Kaveri Bamzai, जो मेरे समय की पत्रकार हैं और इनका एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के ऊपर बहुत ही बेहतरीन काम है। इनकी एक बहुत चर्चित किताब पिछले साल, उस पर हम लोगों ने हमारे इतिहास के कार्यक्रम पे चर्चा की थी, द थ्री खान्स, कि क्या वो युग अब दोबारा कभी आएगा जो तीन सबसे बड़े किरदार जिनके नाम खान हैं, क्या ऐसा वक्त फिर कभी हिंदुस्तान में आएगा। इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। बहुत तीखी, बहुत ही शार्प आई रखती हैं फिल्म इंडस्ट्री के डेवलपमेंट्स को लेके। तो कावेरी जी, सबसे पहले तो इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद।
Thank
अमिताभ बच्चन जब भाषण दे रहे थे और जब हमने सुना और उसके बाद में जो पूरा भाषण को जब दोबारा से पढ़ा, तो एक थोड़ा सा आश्चर्य हुआ होगा कि आज के माहौल में, और वो भी वो अमिताभ बच्चन जो इस रेजीम के एक तरह से एंडोर्स किया है उन्होंने, गुजरात 2002 दंगों के बाद कुछ नहीं बोला, लगातार विज्ञापन करते आए, एक तरह से ब्रांड एम्बेसडर रहे हैं of the alternate government after 2014 onwards.
you. जी।
तो क्या आपको अचंभा लगा था कि ये क्या भाषण कर दिया?
बिल्कुल। और अ, मुझे ये पर्टिकुलरली आश्चर्य हुआ क्योंकि इन्होंने अ, बहुत समय से कहा है कि अब मैं politics के बारे में कोई चर्चा नहीं करूँगा।
जी।
जो मैं गुजरात के लिए करता हूँ वो एपॉलिटिकल है, जो मैंने समाजवादी पार्टी के लिए मुलायम सिंह यादव के समय किया वो एपॉलिटिकल था।
जी।
मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को एंडोर्स नहीं करता।
जी।
मैंने जो मेरा जो एक्सपीरियंस था कांग्रेस पार्टी के साथ, एमपी जब मैं बना, उसके बाद जो बोफोर्स की एलिगेशंस हुई आ, वो मैं वो मैंने एक पर्सनल फ्रेंडशिप थी मेरी rajiv gandhi के साथ तो इसलिए मैंने तब मैंने पॉलिटिक मैं पॉलिटिशियन बना। बट अब मैंने ये तय कर लिया है और ये इन्होंने बहुत बार कहा कि जो भी मैं या तो गुजरात गवर्नमेंट के लिए करता हूँ या यूपी गवर्नमेंट के लिए किया था वो मैं ए पॉलिटिकल
जी।
तौर से करता हूँ ये मैं कोई पॉलिटिकल आइडियोलॉजी इंडोर्स नहीं करूँगा।
नहीं करता।
तो मुझे लगता है इस बैकग्राउंड में जब उन्होंने क्लियरली एक स्पीच में इतना क्लियरली अपना पॉलिटिकल
लेकिन डायरेक्टली पॉलिटिकल तो बहुत कुछ है नहीं, किसी पार्टी की तो बात कर नहीं रहे, लेकिन
जी। जी मगर आ, मगर नीलांजन जी जो उन्होंने कहा वो आ, और जो सत्यजीत रे की हम बात कर रहे थे उन्हों, उन्होंने गणशत्रु स्पेसिफिकली मेंशन करी जो उन्होंने ऋत्विक घटक को मेंशन किया मृणाल सेन को ये सब एक ह्यूमनिस्ट ट्रेडिशन के हैं।
मृणाल सेन,
इनकी फिलॉसफी आइडियोलॉजी इनका सिनेमा ह्यूमनिस्ट सिनेमा है। लोग इसको लेफ़्ट कहेंगे मुझे लगता है ये सब ह्यूमनिस्ट सिनेमा के या कम्युनिस्ट बिल्कुल हमेशा क्रिटिसाइज वो तो एस्टैब्लिशमेंट को क्रिटिसाइज ही करते थे।
सत्यजीत राय को तो लेफ्ट नहीं कहा जा सकता, कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम तो हमेशा क्रिटिसाइज कर रहे। हम्म।
बट उनका जो उन्होंने जो ये कहा मुझे लगता है कि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ कही उन्होंने और इस समय में टू स्पीक अप जिस समय बॉलीवुड बॉयकॉट के हैशटैग हो रहे हैं बॉयकॉट पठान हो रहा है सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड के बाद इतनी चर्चा हुई बॉलीवुड पृथ्वीराज जैसी फ़िल्म बनी जिसमें कहा ये last Hindu king of India है मतलब इत, इत, इतिहास को इतना उल्टा पेश करना।
पृथ्वीराज जैसे फ़िल्म बनी, फ़िल्में बनी। हम्म जी, ऐतिहासिक तौर पे बिल्कुल बिल्कुल गलत।
और ये उन्होंने क्या कहा? Fictional jingoistic narratives and moral policing.
तो मॉरल पुलिसिंग पठान को लेके जिस तरह से हो रहा है।
Pathaan को और फिक्शनल नैरेटिव जैसे आप या तो राम सेतु को देख लीजिए या तो आप सम्राट पृथ्वीराज को देख लीजिए।
जी।
तो ये एक जो इन्होंने कश्मीर फाइल्स हाँ।
कश्मीर फाइल्स, वो भी तो एक इतिहास हमेशा नहीं कि 500 साल पुराना इतिहास की कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो मुझे लगता है कि ये जैसे हम बात कर रहे थे पहले कि jaya bachchan ने जो इंट्रोडक्शन दिया कि ये तीन साल से इसके बारे में सोच रहे थे और उन्होंने कहा और उन्होंने कहा उनका हाथ कभी टूटता है, पैर कभी टूटता है, मगर माथा ठीक है।
जी। इनके दिल में, इनके दिल में घुट रहे हैं। तो लेकिन दिमाग ठीक है, मतलब जो बोल रहे हैं सोचा, सोच समझ के, बिल्कुल।
मगर जो बोल रहे सोच समझ के बोल, वो उन्होंने बहुत जेस्ट में कहा, बहुत ह्यूमरसली कहा, पर बहुत ही सोच समझ के इन्होंने बात करी है। स्पेशली ये दो, मुझे लगता है ये दो रीजंस हैं। एक तो उन्होंने पहले बहुत बार ये कहा कि मैं पॉलिटिकल नहीं हूँ, मैं कोई पॉलिटिकल पार्टी को एंडोर्स नहीं करता हूँ, बट ये मुझे लगता है डेफिनेटली इट्स इट इज़ उसको कोई भी फिलोसफी बोलिए, it is definitely नुआ, but it is a political statement है।
जी। नुआंस तरीके से बहुत ही political speech स्टेटमेंट।
और दूसरा जो इस समय जो माहौल है, उस समय ये बोलना it's a great act of courage.
हम्म।
और जो उन्होंने अपने बारे में भी कहा कि एक दौर था कि एंग्री यंग मैन का दौर था सेवेंटीज़ और एटीज़ में, जो ये अब जिस एंग्री यंग मैन ने बात करी वो उतने यंग नहीं है, बट एंग्री ज़रूर है।
जी। मेरे को मेरे को किसी ने टिप्पणी की, दोस्त से एक मित्र से चर्चा हो रही थी, मैंने कुछ एक आर्टिकल भी लिखा था इस भाषण के बारे में।
जी जी, मैंने पढ़ा, बहुत अच्छा था।
सो, तो उसमें उन्होंने कहा कि आपने रेफर किया एंग्री यंग मैन और विजय कैरेक्टर को रिप्रेजेंट किया और आपने बोला कि ये विजय वो वाले विजय नहीं है।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा, जो मेरे दिमाग में नहीं आया था, कि दरअसल ये अब मैच्योर कर गए गुरुदत्त के प्यासा के विजय दत्त, कि वो नुआंस तरीके से इन्होंने अपनी बात को कही।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत ही। जी, और और सोसाइटी को और इन्होंने देखिए वो खाली स्टेट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, वो सोसाइटी के बारे में भी बात कर रहे हैं।
जी।
वो कह रहे हैं कि ये हमारा एक सोसाइटी था, हमारा एक कल्चर था जहाँ हमने ऐसी फिल्में बनाई, जहाँ हम ऐसी बातें करते थे। जब उन्होंने बंगाल के बारे में बात करी, Inclusivist,
जी। Celebrating the essence of plurality and equality.
बिल्कुल, तो वो स्टेट खाली जी जी।
Festival के बारे में बताया कि इस फिल्म फेस्टिवल के बारे में उन्होंने बताया कि it actually has always represented and publicized the inclusive spirit of cinema beyond the confines of what Gurudev Rabindranath Tagore called narrow domestic walls.
domestic Walls,
Rabindranath Tagore की कविता में क्लियरली नैरो डोमेस्टिक वॉल्स का इशारा था जात, धर्म,
बिल्कुल।
यू नो कलर, इन सब चीज़ों के प्रति।
जी।
और आज के हिंदुस्तान में अगर किसी की परिभाषा होती है इन्हीं चीज़ों पे होती है, जात पे होती है, धर्म पे होती है, राजनीतिक सोच पे होती है।
बिल्कुल। अब तो खाली आइडेंटिटी politics की बात है और क्या है।
हाँ, तो उस पे गुरु रविंद्रनाथ टैगोर का कविता को रेफर करते हुए बोलना मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा और कोई डायरेक्ट क्रिटिसिज्म या क्रिटिक
जी।
ऑनगोइंग कल्चरल नैरेटिव का नहीं हो सकता है।
बिल्कुल। तो इसीलिए मुझे लगा कि वो ये ये ही नहीं कह रहे कि हाँ हमारा स्टेट टोटलिटेरियन है, उन्होंने सेंसरशिप की भी बात करी।
हाँ, सेंसरशिप की बात की, जो आज की तारीख में सेंसरशिप की बात करना बहुत मुश्किल है, लेकिन उसी के साथ साथ उन्होंने क्यों उसी सांस में कि there are still questions about civil liberties and human rights.
जी। ji, और उन्होंने अ, अ, क्योंकि उन्हें पता है, उनसे ज़्यादा किसी को नहीं पता कि जो सेंसरशिप हो रही है आजकल वो सेल्फ सेंसरशिप भी हो रही है। कि बॉलीवुड में आज एक दौर चला है कि लोग बहुत सारे सब्जेक्ट्स को लेके बात ही नहीं कर रहे हैं, स्टोरीज ही नहीं बना रहे हैं उस पर। अगर आप देखें कि बहुत सारी फिल्में ऐसे अटकी पड़ी हैं जहां इन चीज़ों की बात हो रही है, तो उन्हें उन्हें सबसे ज़्यादा उन, उन्हों उन्हें ही पता है कि जो सेंसरशिप होती है खाली स्टेट नहीं करता, इंडिविजुअल्स भी अपने अपने आप को सेंसर करते हैं, एंड वो सबसे डेंजरस है।
जी। जी।
और उसीलिए जब उन्होंने गणशत्रु की बात करी, मुझे लगा कि देखिए जो हमारा कॉम्प्लेक्स है आजकल, रिलीजन, कैपिटलिज्म, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल को लेकर मतलब फैमिलीज भी टूट जा रही हैं कि इंडिविजुअल politics को लेकर एक भाई एक चीज़ इंडोर्स करता है, दूसरा भाई दूसरा चीज़ इंडोर्स करता है।
हम्म। दूसरा भाई दूसरा वो
तो उनका जो आ, आ, उनका जो इशारा था वो खाली ये नहीं कि हाँ ये सरकार ऐसा कर रही, वो कह रहे थे कि हम एज अ सोसाइटी भी अब इन इन चीज़ों को इन चीज़ों को इंडोर्स कर रहे हैं।
इसी दिशा में जा रहे। जी।
वो मुझे लगा कि बहुत सोच समझ के वो पढ़ते होंगे, और पढ़ते तो हैं, वो सबको पता है, बहुत पढ़ते हैं।
जी।
आ, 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 हर रात वो न्यूज़पेपर क्लिपिंग्स अपने ही बारे में नहीं औरों के बारे में भी पढ़ते रहते हैं। उन्हें पता है देश में क्या हो रहा है, उनके दोस्त भी हैं काफ़ी सारे जो उनको बताते होंगे।
जी।
तो ये सब बोलना आई थिंक बहुत ही महत्वपूर्ण है, और इस समय में इस जगह पर ममता बनर्जी के निमंत्रण पर बहुत इम्पोर्टेंट।
जी। मैं वही कह रहा था कि चार चीजें सवाल आते हैं, क्या कहा,
जी। जी।
क्यों कहा, कहाँ कहा, और फिर मतलब कब कहा, आज का वक्त जो है तब बोल रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो क्या कहा इसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा हम लोगों ने की है, थोड़ा सा और बात करते हैं।
जी।
आपने गणशत्रु के बारे में बात की, जैसा सब जानते हैं कि गणशत्रु जो है सत्यजीत रे ने हेनरिक इब्सन के enemy of the people को, को अडेप्ट किया था।
जी। Enemy of the people.
एडेप्टेशन में सबसे मुख्य बात जो थी वो थी एंड ऑफ ऑन you know film जो है खत्म होती है बड़ी ऑप्टिमिस्टिक नोट पे।
जी। जी।
डॉक्टर गुप्ता शहर छोड़ के नहीं जाते हैं, क्यों?
जी।
क्योंकि युवा पीढ़ी उनके सपोर्ट में खड़ा हो जाता है, और सपोर्ट में इसके कि ऑब्स्कुरेंटिज्म के अगेंस्ट खड़ा होता है।
हाँ।
साइंटिफिक परस्यूट के लिए खड़ा होता है और उनके फेवर में नारेबाजी होती है और वो वहाँ रह जाते हैं, एक तरह से जननायक बन के रह जाते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
तो सवाल ये उठता है, गणशत्रु कौन है?
हाँ।
क्या डॉक्टर गुप्ता हैं या वो फोर्सेस हैं जो उन्हें रोक रहे थे?
बिल्कुल। जो उन्हें अपोज करे, बिल्कुल।
ये सवाल उठता है।
जी।
तो आज के कॉन्टेक्स्ट में क्यों अमिताभ बच्चन गणशत्रु, कितने फिल्मों के होने को, सत्यजीत रे के भी इतने सारे फिल्म होने जिसका जिक्र किया जा सकता है, जिससे हम लोग सीख ले सकते हैं अलग अलग चीजों के बारे में, वाई गणशत्रु?
जी। मुझे लगता है covid के समय के जो पैरेलल है गणशत्रु में, एक टेंपल है, उसका जो पानी है अ, वो
वही कॉलेरा का स्रोत है,
कॉलरे का कॉलरा है और जो अ, जो कैपिटलिस्ट फोर्सेस और रिलीजियस फोर्सेस में जो यूनियन है उसकी बात है।
बिल्कुल। साथ में स्टेट पावर भी है क्योंकि म्युनिसिपल बोर्ड का
स्टार्ट में स्टेट क्योंकि म्यूनसिपल बोर्ड का इन्वॉल्वमेंट है। जो भाई उनके विरुद्ध जा रहे हैं वो भी एक क्वेश्चन है कि भाई भाई बट रहे हैं आज के अ, समाज में।
हम्म। जी।
तो ये जो सब अ, सब चीज़ें हैं, ये जो सब एलिमेंट्स हैं, मुझे लगता है गणशत्रु जैसी फिल्म में इतना डीपली एम्बेडेड है और जो कॉलरा है, एपिडेमिक है, जिस दौर से हम अभी गुजरे हैं, तो वो कंपैरिजन आई थिंक बहुत इम्पोर्टेंट था और उन्होंने मुझे लगता है इसीलिए उस फिल्म को चूज़ किया क्योंकि अ, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इस दौर को हमें दर्शित करता है। But the fact that it ends on hope is something very interesting.
hmm.
तो उन्हें अभी भी फेथ है इंडियन डेमोक्रेसी पे, उन्हें अभी भी फेथ है इंडियन ह्यूमैनिटी पे, इंडियन सिविलाइजेशनल इथॉस पे, तो वो इंटरेस्टिंग है।
हम्म। हम्म। मुझे लगता है कि क्या आपको लगता है कि उनका जो गणशत्रु को इंट्रोड्यूस करने का अपने भाषण में जो प्रोसेस है, जो स्ट्रैटेजी अपनाते हैं, वो बहुत इंडिकेटिव है। वो बोलते हैं कि हम लोगों को हमारे पुराने फिल्म के माइस्ट्रो से इंस्पिरेशन लेना चाहिए।
जी।
एक तो ये बात बोलते हैं। वो लोग जिस तरह से बात को डायरेक्टली ना कह के इनडायरेक्टली कहते हैं, वो उसको भी उससे हमें सीखना चाहिए।
इनडायरेक्टली
और फिर वो कई सारे फिल्मों का रेफर भी करते हैं।
सीखना चाहिए।
किस्मत 1943 का फिल्म का बताते हैं, जहां एक गाने को रेफर किया जाता है कि जिस गाने में गाया जा रहा है एलाइड फोर्सेस के खिलाफ, लेकिन देखने वाला, अमित, अमिताभ जी बोलते हैं अपने भाषण में कि देखने वाला जानता है बात तो हो रही है अंग्रेजों से कि तुम भारत छोड़ के जाओ।
जी, जी। जी। हाँ, और जी। जी, जी।
गणशत्रु के बारे में वो बात करते हैं कि अगर सत्यजीत रे आज जिंदा होते तो शायद उसी तरह से रिस्पॉन्ड करते।
वो वो ऐसी ही फिल्म बनाते।
तो क्या कहीं उनको गणशत्रु का जो आपने कहा कि एक एपिडेमिक हो रहा है और उसका मैनेजमेंट को लेके सत्य को बाहर नहीं आने देने का जो प्रण है उस फिल्म में, जो स्टेट पावर, आप जो टेम्पल अथॉरिटी की बात कर रहे थे और फिर जो उनके जो पूंजीपति जो सपोर्ट कर रहे थे, ये तीनों का एक तरह का नेक्सस, सत्य को, सच्चाई क्या है उसको बाहर नहीं आने देना चाह रहे थे।
नेक्सस। जी।
तो क्या आपको लगता है कि अमिताभ जी को भी शायद कहीं covid के दौर में वही लगा साइंटिफिक परस्यूट नहीं हो रहा है और सच्चाई क्या है उसको ब्लर करने की कोशिश की गई थी, क्या इस तरह का पैरेलल्स ड्रॉ करना चाह रहे थे?
डेफिनेटली नहीं तो वो अ, इतना समय नहीं बिताते एक फिल्म पर और वो इतना डीपली उस फिल्म के बारे में अ, अ, सवाल नहीं उठाते।
जी।
उन्होंने ये और ये आपने जो एक बात कही आई थिंक बहुत सिग्निफिकेंट है कि जिस तरह से आप सबवर्सिव हो सकते हैं without directly challenging state power और द स्टेट, वो आ, उन उन्हें पता है कि आ, उनके लिए स्क्रिप्ट्स लिखी जाती हैं, यंग डायरेक्टर्स अभी भी उनके साथ काम करना चाहते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
वो उन्हें एक इशारा दे रहे थे मुझे लगता है कि देखिए ये एक तरीका है कि आप फिल्में अभी भी अच्छी फिल्में बना सकते हैं, आप अभी भी ऐसी फिल्में बना सकते हैं जो एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज कर सकता है और ऐसे बना सकते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट को भी नहीं पता चलेगा कि आप क्या कह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मैं आप को एक एग्जांपल देती हूँ।
जी।
अभी पिछले दो हफ्ते पहले एक फिल्म आई थी एन एक्शन हीरो, उसमें ज़्यादा चर्चा नहीं हुई थी and I was very disappointed क्योंकि वो अगर आप देखें तो it is such an indication of what is happening right now.
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें उसमें दाऊद इब्राहिम भी आते हैं, वो कहते हैं कि आपने तो कहा था कि आप घर में घुस के हमें मार देंगे और मैं तो अभी भी ज़िंदा हूँ। तो फिर उनको ये एक्शन हीरो बोलता है बट हमें तो पता था कि आप पाकिस्तान में हैं। तो वो कहते हैं बट हमें पता था कि आप मर्डरर हैं। तो media के बारे में उसमें सवाल उठते हैं, बॉयकॉट बॉलीवुड के ऊपर सवाल उठते हैं, हीरो क्या है, एक्शन हीरो क्या है, उसके बारे में सवाल उठते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये शुरू हो रहा है। उसमें उसके फिल्म के जो कलाकार हैं वो आयुष्मान खुराना है, वो politics पे ज़्यादा बात नहीं करते हैं, बट जो उनका काम है उससे वो पॉलिटिकल और सोशल मैसेजेस देते रहते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है ऐसी फिल्में अब बनना शुरू हो गई हैं जहाँ बॉलीवुड भी जो समाज में क्या हो रहा है वो चुप नहीं बैठ सकते हैं अब।
हम्म।
उन्हें अब आ, मतलब उन्हें अब और बच्चन से के बोलने से उन्हें ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी, उन्हें करेज मिलेगा कि हम ऐसी चीज़ें कर सकते हैं, हम ऐसी फ़िल्में बना सकते हैं। लोग भले ना समझें पूरी तरह, बट कहीं ना कहीं एक एडवांस हो रहा है, एक कॉन्वर्सेशन हो रही है, एक डायलॉग शुरू हो रहा है। अभी तक तो हम मोनोलॉग ही सुनते आ रहे हैं, हमारी बात तो किसी ने सुनी नहीं है, सुनने के एवेन्यूज भी नहीं है, क्योंकि हम अपने आप को ही सेंसर करते जा रहे हैं। हम राम सेतु फ़िल्में बनाते हैं, हम सम्राट पृथ्वीराज बनाते हैं, हम ऐसी फ़िल्में बनाते हैं जिस पे आप फेथ को सेक्रेड और सेक्युलर को मिक्स कर देंगे तो फिर कैसे कोई सवाल उठेगा, क्योंकि आप जैसे ही उस फ़िल्म पे क्वेश्चंस उठाएँगे तो लोग बोलेंगे नहीं नहीं आप एंटी नेशनल है। या आजकल एक नया लेबल आ गया, आप जेनोसाइड डिनायर हैं, आप आ, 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 एक जेनोसाइड को डिनाई करते हैं, आप एग्जाइल डिनायर डिनायर हैं, तो ये सब लेबल्स आपके ऊपर अटैच हो जाते हैं, तो कोई कॉन्वर्सेशन हो नहीं पाती है, एक ही तरह का मोनोलॉग आ रहा है। तो अब मुझे लगता है कि ये एक डायलॉग का शुरू शुरुआत है, एक डायलॉग की शुरुआत है, तो इसीलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
तो तो जैसे अपने भाषण में उन्होंने, अपने एड्रेस में उन्होंने सेंसरशिप की बात की, इतिहास की बात की, ये बोला कि हिंदुस्तानी सिनेमा हमेशा में सोशल कमिटमेंट रही है और सोशल चेंज और इगैलिटेरियन इक्वालिटी की बात करती आई है।
जी, सोशल कमिटमेंट और सोशल चेंज प्रोग्रेसिव रहा है। बिल्कुल।
तो इन सब चीज़ों को फ्लैग करना आज की तारीख में पॉलिटिकली डिस्कम्फर्ट पैदा करती है रेजीम के अंदर, हमारी जो केंद्र में जो रेजीम है उसमें पैदा करती है।
बिल्कुल।
आप रेजीम को भी ट्रैक करते हैं और आप सिनेमा को भी ट्रैक करते हैं। आपने करीब दो दशक से आपने अमिताभ बच्चन जी के पॉलिटिकल वर्ल्ड के साथ जो रिश्ते हैं, जो कनेक्शंस हैं, इसको बहुत आपने तीखी नज़र, मतलब बहुत ही केयरफुली आपने देखा है। तो आपको क्या लगता है कि वो एक तरह से क्या बहुत ही सटल तरीके से रिबेल कर रहे हैं? मतलब आप कैसे समझते हैं?
मुझे लगता है रिबेल रिबेलियन तो हो रहा है और हमें भूलना नहीं चाहिए कि अमिताभ बच्चन केवल सिनेमा में ही नहीं आते हैं। कौन बनेगा करोड़पति में जो उनका अवतार है ना, बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी बिल्कुल,
अगर आप उनके जो जो वहाँ कॉन्वर्सेशन होती है, जो वहाँ बोलते हैं, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो वो जो बातें वहाँ करते हैं, अगर आप ये स्पीच सुनेंगे तो आपको उतना आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि वो जो वहाँ बातें करते हैं बिल्कुल कॉमन सेंस की बातें करते हैं, नॉलेज की बातें करते हैं, फैमिली के बारे में बात करते हैं।
बहुत ध्यान से सुनते हैं। हाँ।
तो वो जो अवतार है ना, फ्रेंड फिलोसोफर गाइड, उसको मैं कहूँगी एफपीजी कहा करते थे समीर नायर जब उन्होंने केबीसी शुरू किया था कि एंग्री यंग मैन से
हम्म। ओके।
Friend philosopher and guide.
ए वाई एम से एफ़ पी जी बन गए हैं। तो ये जो एफ़ पी जी वाला अवतार है, जो कौन बनेगा करोड़पति में, वो कितने लोगों से मिलते हैं, कितने लोगों की बातें सुनते हैं और वो अपना स्क्रिप्ट खुद लिखते हैं, उसमें खुद चेंजेस करते हैं, खुद हाथ से वो चेंज करते रहते हैं लास्ट मिनट तक क्या उनको बोलना है।
जी। हम्म
मुझे लगता है कि वो जो अवतार है जहाँ वो लोगों की बातें भी सुनते हैं, लोग क्या सोच रहे हैं वो भी सुन रहे हैं, और ये जो स्पीच वाला अवतार है, ये कहीं दोनों मिल रहे हैं कि अब सिनेमा वाला अमिताभ बच्चन और असली वाला अमिताभ बच्चन क्या सोचता है, क्योंकि वो हमारे लिए हर वक्त एक महानायक जैसे हैं।
हम्म हम्म। जी।
जो महानायक सोचता है हम नहीं सोच पाते कि ये क्या सोच रहे हैं, क्योंकि वो हर वक्त एक फसाड है। मतलब अब वो इस स्टेज पे आ गए हैं कि वो कभी क्या बोल रहे हैं, वो स्क्रिप्ट के स्क्रिप्टेड है कि अनस्क्रिप्टेड है, हमें पता नहीं चलता।
हम्म।
बट मुझे लगता है कि अब जो अनस्क्रिप्टेड अमिताभ बच्चन है, फ्रेंड फिलोसोफर गाइड केबीसी के, और ये जो असली में उन्होंने उस दिन बोला, मेल मेल हो रहा है।
हम्म। उनके बोलते हुए उनका जो जिस तरह से बोल जिनका बोल रहे थे तो उनका आ, दिल में दर्द दिखाई दे रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल कि क्या मतलब हम किस किस दिशा में आ गए, कि क्या हमारे साथ हो रहा है और क्या हमारे साथ हम होने दे रहे हैं और क्यों।
एक आखिरी सवाल कावेरी जी आपसे। भाषण के अंत में वो रेफर करते हैं एक रविंद्रनाथ टैगोर की कविता की, रोशनी दो रोशनी दो, आलो दाओ आलो दाओ।
रोश आलो
उसके पहले वो बोलते हैं कि डार्केस्ट आवर, तो क्या वो डार्केस्ट आवर आज कुछ बोल रहे हैं, ये समझना चाह रहा हूँ।
या बिल्कुल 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 मतलब वो उस उस मैं आपको बता सकती हूँ कि वो जो शब्द यूज़ करते हैं, कोई भी शब्द यूज़ करते हैं, वो बिना सोचे समझे नहीं करते।
जी।
वो हर शब्द को सोच समझ के, या किसी और ने उनको स्क्रिप्ट दी हो या वो खुद सोच रहे हो, वो हर शब्द को टटोल कर यूज़ करते हैं।
जी।
कोई यूजलेस, इसीलिए अगर आप स्क्रिप्ट उनकी स्पीच देखेंगे उसमें एक भी शब्द नहीं है जो जो इसकी ज़रूर ज़रूरत नहीं है, ये उन्होंने क्यों बोला।
जी। कोई ऐसा नहीं मिलता है कि जिसको हम लोग बोलते हैं कि इसकी आवश्यकता नहीं थी।
हर चीज़ बहुत टाइटली उन्होंने पैक करी है, हर थॉट को उन्होंने बहुत टाइटली पैक किया है। तो हर शब्द का एक मायने है और वो अगर डार्केस्ट आवर बोल रहे हैं, वो हमें बोल रहे हैं, हमारा डार्केस्ट आवर है। और अगर वो टैगोर की बात कर रहे हैं, उन्हें पता है कि टैगोर जैसे लोग ही हमें रोशनी दिला सकते हैं, तो हमें सच्ची राह दिखा सकते हैं।
जी।
जो हर हर किसी का उन्होंने मेंशन किया, वेदर इट वाज फाल्के,
जी।
बिल्कुल।
फाल्के क्या हिस्टोरिकल्स बनाते थे, मगर मगर कैसे हिस्टोरिकल्स बनाते थे, आजकल के हिस्टोरिकल्स नहीं जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड हों।
मृणाल जी। बिल्कुल अलग।
चंद्र प्रकाश द्विवेदी को लग, लगता हो कि वो फाल्के हैं, बट हमें नहीं, हमें नहीं लगता।
जी। नहीं।
जिसकी भी उन्होंने बात करी, जो उन्होंने बंगाल के ग्रेट्स की बात करी, जो उन्होंने टैगोर की बात करी, वो हर हर चीज़ उन्होंने सोच समझ कर, हर लफ्ज़ को, हर वर्ड को उन्होंने सोच समझ के यूज़ किया है। हर चीज़ का इंटोनेशन भी उन्होंने प्रैक्टिस करके किया होगा, ये मैं आपको बता सकती हूँ।
जी। परफॉर्मर तो हैं और बहुत गजब का परफॉर्मेंस था।
परफॉर्मर तो है और, और हमें पता भी है कि वो अगर उनको अपनी परफॉर्मेंस नहीं अच्छी लगती है तो वो कभी-कभी बोल देते हैं कि इस इस तीन दिन की शूटिंग को ही स्क्रैप कर दीजिए।
जी।
मेरा टोन, मुझे वो टोन नहीं मिला, मुझे वो सुर नहीं मिला। तो इस स्पीच में उनका सुर भी सही था, उनका जो यूजेज ऑफ वर्ड्स था वो भी सही था, और जो इशारा कर रहे थे वो भी सही था। हर चीज़ सही थी।
थैंक यू कावेरी जी, आपने बहुत ही अच्छी तरह से चर्चा की, एक बहुत महत्वपूर्ण भाषण की। डार्केस्ट आवर में हम लोग हैं, अमिताभ बच्चन ने कहा, और उन्होंने रोशनी की मांग की। उसके लिए रविंद्रनाथ टैगोर को उन्होंने साइट किया और इससे सैंक्टिटी मिली। तो आज के कार्यक्रम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक नई डिबेट अमिताभ बच्चन जी अपने भाषण से शुरू करना चाहते थे, एक नई सोच, एक नई ऑप्टिमिज्म, उस सब के लिए उनके प्रति हम लोग आभार व्यक्त करते हैं और आप लोगों के प्रति ये कार्यक्रम देखने के लिए बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल।